नमस्कार दोस्तों, शॉर्ट अपडेट। तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बातचीत करने वाले हैं सबसे पहले हुबी ग्लोबल एक्सचेंज थाईलैंड में नेक्स्ट महीने से बंद होने वाला है। मतलब ये सुन के हमें घबराना नहीं है क्योंकि थाईलैंड इतना बड़ा कोई कंट्री नहीं है। हुबी ग्लोबल दो साल पहले लॉन्च हुआ था थाईलैंड में, अब उसने लाइसेंस रद्द कर दिया। वहां पर चार टोकन में ट्रेडिंग होता था, bitcoin, Ethereum, Tether and Huobi token. तो देखो मेरे भाई, नेक्स्ट महीने से उसका लाइसेंस रद्द हो रहा है तो बंद हो जाएगा, सीधी सी बात है। अब यहाँ पर नेक्स्ट बातचीत करेंगे इंडियन एक्सचेंज क्या इंडिया में बंद हो सकते हैं। प्लस यहाँ पर जो अफवाह अभी फैल रही है कि इंडियन एक्सचेंजों ने विड्रॉ देना बंद कर दिया है, तो देखो मेरे भाई गलत है। मैंने अभी अभी चेक किया, वज़ीरएक्स में विड्रॉ स्टार्ट है, कोइन स्विच कुबेर में विड्रॉ स्टार्ट है। अब छोटे मोटे एक्सचेंज में कहीं बंद होगा वो मैंने चेक नहीं किया है, बट ये दो बड़े एक्सचेंज है, कोइन डीसीएक्स है, ये तीनों में विड्रॉ स्टार्ट है, मतलब कोई टेंशन नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर बातचीत करेंगे तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लाइव देखो कोइन स्विच कुबेर, यहाँ पर विड्रॉ स्टार्ट है। यहाँ पर मेरे पास फंड नहीं है क्योंकि मैं अभी इंडियन एक्सचेंज में फंड नहीं रख रहा हूँ। अभी मेरा जो फंड है प्राइवेट वॉलेट में है, ट्रस्ट वॉलेट, मेटामास्क, फिर यहाँ पर मेरा जो फंड है इंटरनेशनल एक्सचेंज पर पड़ा हुआ है। तो जैसे आप वज़ीरएक्स में भी जाके चेक कर सकते हो, अफवाह से आपसे आपको दूर रहना है क्योंकि अभी ये कुछ बंद नहीं हुआ है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम भी कहीं आ जाता है तो हमारे पास ऑप्शन रहता है पी टू पी का। आपको पता है पी टू पी कभी बंद नहीं होता है। जब यहाँ पर इंडिया में 2018 में ट्रांजैक्शन पर बैन लगाया था गवर्नमेंट ने, तब पी टू पी से लोग एडजस्ट करते थे, विड्रॉ एंड डिपॉजिट करते थे। इसलिए आपको कभी डिपॉजिट एंड विड्रॉ में घबराना नहीं है। और देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर एक सावधानी दी गई है, जागरण का जो वेबसाइट है, यहाँ पर एक आर्टिकल लिखा है, काफ़ी सारे आर्टिकल आज मैंने ऐसे देखे। एक हज़ार करोड़ रुपए का स्वाहा हो गया, मतलब भारतीय जो निवेशक है उसका एक हज़ार करोड़ का स्वाहा हो गया क्योंकि कोई फर्जी एक्सचेंज था और वहाँ पर लोगों ने निवेश किया। आप लोग ध्यान रखना, जो रेप्यूटेड एक्सचेंज है मिलियनों में उसके यूजर है, और वीडियो भी उसका देखना है, कहीं जाके वेबसाइट देखना है, कहीं यूट्यूब में वीडियो देखना है कि एक्सचेंज सही में चल रहा है नहीं चल रहा है। काफ़ी सारे नए नए फर्जी वेबसाइट आती है, वहाँ पर कोइन तो होते हैं, डिपॉजिट भी होता है, बट आप विड्रॉ करोगे तो आपका फंड विड्रॉ नहीं होगा क्योंकि वो एक्सचेंज होते हैं वो फर्जी होते हैं, फेक एक्सचेंज होते हैं। तो आपको ध्यान देना है, ज़्यादा से ज़्यादा आप WazirX, coin switch Kuber, coin D C X plus international exchange में हुबी ग्लोबल, कोइन बेस, बाइनेंस जैसे बड़े एक्सचेंज का ही यूज़ कीजिएगा। जैसे कि हमने सभी एक्सचेंज का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया है, जो आपके पास नहीं है तो आप जाके कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखो फ्रेंड्स, सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है, मेन जो प्रॉब्लम है वो है एक जुलाई को यहाँ पर जो टीडीएस का नियम आने वाला है उसका अब नहीं छिप सकेगा Crypto करेंसी का लेन देन, क्योंकि यहाँ पर टीडीएस कटेगा तो सीधी सी बात है आपने कितना ट्रांजैक्शन किया है वो छिप नहीं सकेगा। सीधी सी बात है कि आप कहीं Crypto करेंसी को ट्रांसफ़र करने जाओगे तो वन परसेंट टी डिडक्ट होगा। टोटल कैपिटल का वन परसेंट, मतलब आपने कहीं सौ डॉलर ट्रांसफ़र करना है तो सीधी सी बात है एक डॉलर कटेगा, गवर्नमेंट को पता चल जाएगा कि एक डॉलर कटा मतलब उसने सौ डॉलर को ट्रांसफ़र किया है। अब वो आपके पास से डिटेल ले सकते हैं। अभी देखेंगे, डरना नहीं है, एक जुलाई आने दो। और हम तो क्या है कि लॉन्ग टर्म होल्डर है, इसलिए हम कहीं इधर उधर तो क्रिप्टो करने वाले है नहीं। जिन लोगों को डेली मल्टीपल ट्रांजेक्शन करना है उन लोगों को घबराने वाली बात है। अब यहाँ पर ट्रांजेक्शन को तो हम नहीं छुपा पाएंगे क्योंकि कहीं ट्रांसफ़र करेंगे तो एक परसेंट कटेगा, तो गवर्नमेंट को ऑटोमेटिकली पता चलेगा एक परसेंट कितना मिला, मतलब पता चलेगा कि कितना अमाउंट ट्रांसफ़र हुआ है। अब यहाँ पर वो तीस परसेंट टैक्स भी वसूल सकेंगे इस तरीके से, मतलब कहाँ कितना ट्रांसफ़र हुआ उस पर तीस परसेंट टैक्स वो डाल सकेंगे। हमें घबराना नहीं है। सबसे बड़ा प्रॉब्लम अभी का यही है, टीडीएस का एक जुलाई से एप्लीकेबल होने वाला है और अगेन देखेंगे आने वाले टाइम में वो कम भी हो सकता है। और यहाँ पर ये चीज़ काफ़ी दिनों से घूम रही है, यहाँ पर देखो काफ़ी सारे आर्टिकल हमें देखने को मिल रहे हैं जीएसटी के बारे में। तो देखो यहाँ पर इसने जीएसटी के बारे में भी बताया कि गवर्नमेंट अभी इसमें फ्रेमवर्क कर रही है, काम कर रही है कि आने वाले टाइम में तीस परसेंट टैक्स को लगेगा ही लगेगा, बट अट्ठाईस परसेंट पर ट्रांजेक्शन जीएसटी लग सकता है। मतलब ये जो है मेरे हिसाब से इम्पॉसिबल है, क्योंकि ऑलरेडी थर्टी परसेंट टैक्स, अब थर्टी परसेंट टैक्स है, वन परसेंट टी डी एस है, अब अट्ठाईस परसेंट जी एस टी लग गया तो ये जाएगा कहाँ पर? पर ट्रांजेक्शन अट्ठाईस परसेंट जी एस टी इम्पॉसिबल है। मतलब ये मेरे हिसाब से या तो अफवाह है या तो देखेंगे आने वाले टाइम में कोई ऑफिशियल न्यूज़ आता है या नहीं आता है। अब देखो यहाँ पर इसने साफ साफ मेंशन किया है अट्ठाईस परसेंट जो जीएसटी है all crypto transaction including mining, sales and purchase. तो देखो मेरे भाई ये हो गया तो बहुत बड़ा प्रॉब्लम होगा मेरे हिसाब से, ये नहीं होगा। हमें होल्डिंग करना है, लॉन्ग टर्म जो होल्डर है उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा इन चीज़ों से, ठीक है। और कोई क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में बता देना। बाकी नेक्स्ट वीडियो हम लेके आ रहे हैं बिटकॉइन का एनालिसिस, वेट करना, नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्द आएगा। Good bye.